ये है एनसीईआरटी का और फिर आ जाता है टीचर्स और पेरेंट्स का रोल। जब टीचर्स और पेरेंट्स कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यही सारे पॉइंट्स आपने यहाँ पे उठा के कॉपी पेस्ट करने हैं, ये सारे सेम है। Then come identification by using test, कि आप कुछ टेस्ट भी कर सकते हो जैसे आपने हियरिंग में किया था। डब्ल्यू आई एस भी एक टेस्ट है, visual efficiency test, P P V T and Snellen chart, ये चार टेस्ट है, बस आपको याद करने होंगे जो आप यूज़ कर सकते हो। फिर इसमें भी एजुकेशन प्रोग्राम्स आते हैं कि क्या क्या नीड्स आप बच्चे को मतलब क्या प्रोवाइड कर सकते हो ताकि वो अच्छे से स्टडी कर सके, डिसेबल्ड बच्चे भी अच्छे से देख सके। विजुअल की बात हुई है, उनको मैग्नीफाइंग ग्लासेस प्रोवाइड करके, उनको मेडिकल ट्रीटमेंट करवा के, उनको लार्ज प्रिंट मटेरियल, कोई भी चीज़ अगर प्रिंटेड फॉर्म में ना तो उसको थोड़ा बड़ा करके लिखो ताकि उनको अच्छे से दिख जाए। ब्रेल बुक्स प्रोवाइड करके, टॉकिंग कैलकुलेटर ताकि उनको दिखता तो है नहीं तो अभी सुन तो सकते हैं वो। स्पेशल इक्विपमेंट, इंटीग्रेटेड क्लासरूम, मतलब मोस्टली जो ये है पॉइंट्स है सेम है हियरिंग की तरफ से। Assigning minimum visual task, changing attitude, classroom arrangements अच्छे होने चाहिए। उसके बाद ये तो आपने विजुअल हियरिंग वाले फुल फुल चैप्टर्स थे। उसके बाद आपने किया था ना एक यहाँ पे सोशल होता है, साइकोलॉजिकल, इकोनॉमिक एंड कल्चरल, अब ये स्टार्ट करेंगे हम। उसमें फिजिकल में आपको वैसे मोटर एबिलिटी भी थी, ऑर्थोपेडिक था, एक क्रिपल चाइल्ड था, एक मल्टीपल, मल्टीपल मतलब बहुत सारे क्रिपल्ड होता है जो बच्चा चल फिर नहीं सकता, वो ऑर्थोपेडिक होता है, उसके बोन्स में कोई प्रॉब्लम। साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम फिर आप सबको पता है कि जो डिसेबल्ड बच्चा है वो डिप्रेशन में कई बार चला जाता है, तो क्या क्या देखने को मिलता है, होपलेसनेस, इंसोमनिया मतलब उसको सोने में दिक्कत आती है, feeling of guilty, eating disorders देखने को मिलते हैं, अनहेल्दी, रिड्यूसिंग कैलोरीज, मतलब कैलोरीज उसके फूड में रिड्यूस होती है, वो कुछ गलत फूड खाता रहता है, तो ये भी तो ईटिंग डिसऑर्डर्स हो गए। सोशल फोबिया कि मतलब सोसाइटी में जाने से वो डरता है। ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होता है, मतलब उसकी थॉट्स पर उसका ही कंट्रोल नहीं होता। बायपोलर डिसऑर्डर, उसके मूड चेंज होते रहते हैं। कल्चर में देखा गया है S C O B C, मतलब S C O B C को पूरा मतलब दिया नहीं जाता जो उनको चाहिए, जिस वजह से वो बच्चे बहुत पीछे रह जाते हैं S C O B C वाले। वुमेन इन माइनॉरिटी ग्रुप्स कि वुमेंस को इतना मतलब कहते हैं ना इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता, जिस वजह से ये बच्चे हैं ना जो डिसेबल्ड होते हैं, क्योंकि मोस्टली जिनको प्रॉपर हाइजीन ही प्रोवाइड नहीं होता वो बच्चे वही डिसेबल्ड होते हैं और उनको ही मतलब फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती। फिर आ जाता है इकोनॉमिक। इकोनॉमिक आपको पता है कि जैसे बच्चे कोई स्लम एरियाज़ में रहते हैं, झुग्गी झोपड़ियों में कहते हैं जिसको आप लेबर वर्क करते हैं, या कोई ऑर्फन्स होते हैं, तो वो होती है इकोनॉमिक डाइवर्सिटी, वो होते हैं डिसेबल्ड बच्चे जिनको ज़रूरत है। फिर आ जाती है सोशल, सोसाइटी में कैसे कैसे बच्चे होते हैं, डिप्राइव चिल्ड्रन होते हैं, माल एडजस्टेड जिनको प्रॉपर खाना नहीं मिलता, प्रॉब्लमेटिक चाइल्ड जो बहुत परेशान करते हैं, डीलिक्वेंट चाइल्ड होते हैं जो लॉज वगैरह के भी अगेंस्ट चले जाते हैं, ऐसे बच्चे होते हैं।
फिर कम्युनिटी का रोल मैंने आपको बोला था मैं बाद में करवाऊंगी। ये कम्युनिटी का रोल, ये कम्युनिटी हमें पता है सभी जहाँ पर हर रिलीजन का इंसान रहते हैं, मतलब सारे इकट्ठे रहते हैं, उसको कम्युनिटी बोलते हैं। तो जो कम्युनिटी है उसका क्या रोल है कि स्कूल कम्युनिटी पे डिपेंडेंट है और कम्युनिटी स्कूल पे डिपेंडेंट है। तो स्कूल कैसे कम्युनिटी पे डिपेंडेंट है? सोशल एजुकेशन नीड्स के लिए, अपने फीडबैक्स के लिए, चिल्ड्रन के लिए, जो चिल्ड्रन स्पेशल नीड्स वाले हैं वैसे डिपेंडेंट है, मेथड्स ऑफ इनकम है उनके लिए, तो कि कम्युनिटी पैसा देगी उनको। कम्युनिटी स्कूल पर कैसे डिपेंडेंट है? Number of childrens enrolled, information about progress of the child, parents का रोल, प्रॉब्लमेटिक एरिया, आपको उनको पता लगेगा स्कूल जाके बच्चों को कि उनका प्रॉब्लम कहाँ पे है, कम्युनिटी फिर पेरेंट्स को बता सकते हैं वो। Funds needed, sorry equipment required, medical facilities required, ये सब कुछ वो कम्युनिटी से ही तो लेंगे। Then उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आता है assistive technology. Assistive technology actual में पता क्या होती है? इन शॉर्ट इसको टेक्निकल एड बोलते हैं कि आप कैसे इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें या कंप्यूटर कह सकते हो, जिसे आप आईसीटी कहते हो, उसकी आप हेल्प ले सकते हो अपना काम करने के लिए। जो डिसेबल्ड लोग हैं वो कैसे यूज़ कर सकते हैं, इनका कहने का मतलब ये है। और इस पर पूरा एक क्वेश्चन आता है कि आप कैसे यूज़ कर सकते हो। अगर किसी को रीडिंग प्रॉब्लम है तो वो ई बुक्स ले सकता है, टैब्स ले सकता है, स्पीच सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकता है, टॉकिंग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की हेल्प ले सकता है। मतलब ये बताना कि किस किस चीज़ की हेल्प ले सकता है। इस चैप्टर में सिर्फ इतना है। राइटिंग की प्रॉब्लम है अगर किसी को, पेन पेंसिल ग्रिप बना सकता है वो, मतलब वर्कबुक यूज़ कर सकता है, ग्रामर चेकर यूज़ कर सकता है, ये सब चीज़ें। किसी को मैथ में प्रॉब्लम है तो वो टॉकिंग कैलकुलेटर ले सकता है, कैलकुलेटर की हेल्प ले सकता है अगर खुद को कैलकुलेशन करने में प्रॉब्लम आ रही है। किसी को विजन की प्रॉब्लम है, विजन और हियरिंग, ये आप उस चैप्टर में भी ऐड कर सकते हो, not a big deal. क्या उसको आई ग्लासेस प्रोवाइड कर सकते हो आप, मैग्नीफायर प्रोवाइड कर सकते हो, ब्रेल बुक्स प्रोवाइड कर सकते हो। जिसको नहीं दिखता उसको लार्ज प्रिंट बुक्स प्रोवाइड करोगे, मतलब वो हेल्प ले सकता है, कहने का मतलब। ऑडियो लेसन टेप्स आप आ, मतलब यूज़ कर सकता है वो सुनने के लिए। डिस्क्रिप्टिव वीडियो सर्विस, वही वीडियो होगी, देख तो नहीं सकता, सुन तो सकता है वो। हियरिंग प्रॉब्लम है जिसको, वो हियरिंग एड यूज़ करे, पेन पेपर यूज़ कर सकता है, स्क्रीन डॉक्यूमेंटेशन मतलब स्क्रीन से देख सकता है वो, स्पीच सिस्टम बोलने वाली कोई चीज़ की हेल्प ले सकता है वो। मोबिलिटी इम्पेयरमेंट, मोबिलिटी होता है जिसको एडजस्टमेंट वगैरह करने में प्रॉब्लम्स आती हैं, चलने में प्रॉब्लम आती है, उसके लिए है ये। कंप्यूटर डेस्क को वो अच्छे से मतलब सेट कर सकता है, स्कैनिंग की हेल्प ले सकता है, स्कैनर्स की, लेफ्ट हैंडेड या राइट हैंडेड कीबोर्ड यूज़ कर सकता है ताकि उसको ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए। इस चैप्टर में सिर्फ यही है और यही आप इलेबोरेट करके अपनी लैंग्वेज में बहुत ईजीली लिख सकते हो अगर आपको पता है सारा। तो उसके बाद जो मेन था वो है U N C R P D. U N C R P D ये पूरा एट नंबर का एक चैप्टर आता है और इसमें क्या है, फुल ऑफ आर्टिकल्स है। इसमें आपने बस करना क्या है कि ये वो आर्टिकल है, एग्जैक्ट आपको आर्टिकल याद होना चाहिए। ऊपर नीचे आर्टिकल कर सकते हो आप, बट जो आर्टिकल में दिया गया वो आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते, इसका ध्यान रखना है।
इसमें क्या है, आरटी और यूएनसीआरपीडी में एक्चुअली ऑप्शन आता है, बट ऑप्शन में सिर्फ यूएनसीआरपीडी और रिहेबिलिटेशन काउंसिल आता है। आरटी हमेशा दो नंबर में आता है, अगर ज़्यादा में आ जाए it's your luck. Let's see. United Nation actually बोलता क्या है, United Nation Convention on Right of Person with Disability. ये जितने भी आर्टिकल हैं वो किससे रिलेटेड हैं, उन लोगों से जिनको डिसेबिलिटी है, सिर्फ उनसे रिलेटेड है। जैसे हमारे राइट्स हैं, हम एबल्ड हैं, हमारे राइट्स बहुत सारे हैं, right to freedom, right to education, वैसे ही इनके भी अलग से आर्टिकल हैं। मीन्स यूएन असेंबली ने थर्टीन दिसंबर 2006 को दिया था। फोर्स में कब आया था, ये चला कब था, थर्ड मई 2008 में। इसका मेन पर्पस था ताकि जो डिसेबल्ड लोग हैं उनको अपने राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का पता लगे। तो जब आपको पता ही लग गया उसका पर्पस, आप फटाफट से उसको पढ़ सकते हो। आर्टिकल फर्स्ट क्या कहता है, उसको पर्पस, पर्पस बताते हैं कि उनको राइट्स मिलने चाहिए सारे। सेकंड आर्टिकल क्या आता है, डेफिनेशन, मतलब कम्युनिकेशन, वो किसी भी लैंग्वेज में कम्युनिकेट कर सकते हैं। लैंग्वेज, कोई भी लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिमिनेशन, उन कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। यूनिवर्सल डिज़ाइन, मतलब कहने का कोई भी मतलब वो जगह पे जा सकते हैं, आप उनको रोक नहीं सकते। थर्ड आर्टिकल कुछ प्रिंसिपल से डील करता है कि प्रिंसिपल्स क्या हैं इस आर्टिकल को इंट्रोड्यूस करने के, यूएनसीआरपीडी, कि उनको डिग्निटी मिले पूरी, उनको रिस्पेक्ट मिले, उनकी एबिलिटी है चॉइस करने की, इंडिपेंडेंस मिलनी चाहिए, उनको डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना, हर एक बार वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप उनको नहीं रोकोगे। फोर्थ आर्टिकल क्या बोलता है, जनरल ऑब्लिगेशंस, की उनको अपने लॉज के बारे में पता होना चाहिए, वो अपने लॉज अडेप्ट कर सकते हैं, उनके भी अपने रूल्स हैं, उनको इनकरेज करना चाहिए न्यू टेक्नोलॉजी के लिए। फिफ्थ आर्टिकल बोलता है इक्वालिटी एंड नॉन डिस्क्रिमिनेशन, कि आप कभी भी उनको डिस्क्रिमिनेशन नहीं करोगे, हमेशा उनको इक्वालिटी मिलनी चाहिए। सिक्स्थ क्या कहता है, वुमेन विद डिसेबिलिटीज़, कि वुमेंस को पूरा राइट है अपने, अ, राइट्स का एंजॉय करने की। सेवन्थ आर्टिकल क्या कहता है, चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटी, कि चिल्ड्रन को भी राइट है, मतलब सेम सेम कर देने सारे। आर्टिकल क्या कहता है, अवेयरनेस रेजिंग, मतलब उनको अवेयर, अवेयर होना चाहिए अपने राइट्स के बारे में और फाइट करना चाहिए अगेंस्ट स्टीरियोटाइप्स। फिर आ जाता है नाइन्थ आर्टिकल असेसिबिलिटी की, मतलब उनके लिए जो रूल्स बनाए गए हैं वो उन रूल्स का पूरा यूज़ कर सकते हैं। Person with disability should live independently और हर तरह की उनको इमरजेंसी प्रोवाइड की जाएगी, अगर उनको कोई इमरजेंसी है तो उनको हेल्प प्रोवाइड की जाएगी। उनका ट्वेंटी फोर्थ आर्टिकल क्या कहता है, राइट टू एजुकेशन, कि उनका पूरा हक है एजुकेशन पे। ट्वेंटी फिफ्थ आर्टिकल क्या कहता है, राइट टू हेल्थ, कि उनके लिए हेल्थ प्रोग्राम्स प्रोवाइड किए जाएंगे, हेल्थ केयर उनको प्रॉपर दी जाएगी, क्लोज एज पॉसिबल सर्विसेज जितना हो सके उनके मतलब आसपास ही होनी चाहिए वो service, health professional required. And thirtieth article, last article, वो कहता है कि इनको पार्टिसिपेट करना चाहिए कल्चरल लाइफ और स्पोर्ट्स में, उनको डिस्क्रि-, मतलब आपको डिस्क्रिमिनेट नहीं करोगे उनको, उनको भी हक है पूरा पार्टिसिपेट करने का। So this is the whole revision of this book. I know this is somewhat boring, but This is important, please आप अच्छे से कर लीजिएगा। ये U N C R P D, R T आएगा आपको दो नंबर में, और role of community, school, this teacher, parents, ये आप अच्छे से कर लीजिएगा। और ये असिस्टिव टेक्नोलॉजी वाला भी एट मार्क्स में आएगा, इसको आप अच्छे से कर लेना। And all the very best for your exam. Thank you very much and please don't forget to like and subscribe my channel.